अपने धर्शुकों को बता दे कि आज कॉंग्रेस की केड़े चुनाओं समीती की बैठक होनी है और बैठक में अमेठी और राइवरिली लोगसबा सीटों पर उमिदवारों के नाम पर फैसला हो सकता है ऐसे में अमेठी से राहु गांधी और राइवरिली से प्यंका गांधी के चुनाओं लड़ने की आतकले लगाई जा रही है हाला कि अमेठी और राइवरिली के लिए नामांकन 26 अप्रेल से शुरू हो चुका है कॉंग्रेस CEC के बाचक में आज पंजाब की लोगसबा सीटों पर भी उमिदवारों के नाम तैह हो सकते हैं उधर केंवे मंत्री स्मिती रानी लगातार अपने लोगसबा अमेठी छेत्र में चुनाओ प्रचार कर रही है तो बहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस कारकरताओं को भरोसा है कि तीसरी बार राहूल गांधी और स्मिती रानी अमेठी लोगसबा सीट से आमने सामने होंगे कॉंग्रेस सुट्टों की वाने तो वाइनाट लोकसभा सीट पर चुनाख खत्म होने के बाद राहूल गांधी अमेठी की तरफ रोक कर सकते हैं क्या राहूल गांधी फिर अमेठी से लड़ेंगे चुनाख क्या अमेठी का तंगल फिर स्मृति इनानी वर्सिस राहूल गांधी होगा 24 का रण अमेठी का मूट समझिए क्या किसरी बार अमेठी लोकसभा सीट पर स्मृति इनानी और राहूल गांधी आनने सामने होंगे क्या राहूल गांदी अपने परंपरकत सीट अमेटी से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये सवाल हर किसी के जहन में है 2019 में राहूल गांदी को चुनावी पटकरी नेने के बाद एक बार फिर 2024 के लोकसभा चुनाव में केंड़ी मंत्री स्मृति इरानी गाउं गाउं में जाकर सभाएं कर रही है और राहूल गांदी पर करारा बार कर रही है आज अगर हम गांदी परिवार से कहें मुसाफिर काना कहा हैं और मटियारी जीका गाउं कहा हैं बता पाएंगे अगर आज हम कांग्रेस के दिन्दी के नेताओं से कहें ये बताओ भिटुआ कहा है भादर कहा है बता पाएंगे सिंगपूर कहा है संग्रामपूर कहा है ये बता पाएंगे हलियापूर कहा है और हरियरपूर कहा है बता पाएंगे अर्देजी आपका नाम हिंदी ने लिखकर उनके हाथ में देदें पड़ पाएंगे इसमृती रानी पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है कि इस बार अगर राहुल गांदी अमेटी आते हैं तो उनकी हार 2019 की हार से बड़ी होने वाली है पूरी अमेथी लोगसभाद छेत्र में एक लाग चौदा हजार गरीबों के घर बने हैं पात साल में जिसमें से दो साल करूना का था मतलब काम करने के लिए मेरे पास तीन साल था कांग्रेस पार्टी 15 साल लापता सांसद के माध्यम से दस हजार घर भी बनाए थी क्या हंटी इन साल में एक लाग चौदा हजार घर बनवाए हैं इस बार भी स्मृति रानी गाउं गाउं जाकर छोटी छोटी सभाई कर रही है और इन सभाव में गाउं की महिलाई जादतर स्मृति रानी को सुनने के लिए आ रही है स्मृति रानी लगातार अपने लोगसभाई छेतर में गूम रही हैं और रोजाना एक दरजन से जाता छोटी छोटी जन सभाई कर रही है मैं आपको तस्वीर दिखाने जा रहा हूँ स्मृति रानी इस वक्त स्टेज पर है और वो लगातार सहगड के महिलाओं से पुर्सों से लगातार संपर्क कर रही है सीधे कनेक्संस का पेट कर रही है और जब स्मृति रानी 2014 पर चुनाव आ रही थी न्यूज एटीन इंडिया की टीम अमेठी के कई इलाके गई और लोगों की राय जाने की उनकी नजर में बहतर कौन है स्मृति इरानी या राहूल गांधी 2019 में स्मृति इरानी ने जैसे ही अमेठी से राहूल गांधी को चुनाव में शिकस दी उसके बाद स्मृति इरानी समझ गई कि अगर अमेठी में बने रहना है तो लोगों की बीच ही रहना पड़ेगा जिन महिलाओं से स्मृति इरानी ने मुलाकात की उन महिलाओं से न्यूज एटिन इंडिया ने भी बात की कॉंग्रेस सूत्र बताते हैं कि वाइनाट का चुनाव खत्म होने के बाद राहूल गांधी अमेठी की तरफ रुक करेंगे और यही वज़ा है कि अमेठी की कॉंग्रेस कारिकरताओं ने सबसे पहले राहूल गांधी की घर की साफसफाई करवा दी वैसे अमेठी की कारिकरताओं को पूरी तरीके से तयार है, ज़ा पूरा manifesto दिखाई है, कॉंग्रेस का guarantee card दिखाई है ये देखिए। ये ये ज़ला सीधा करके दिखाइये कि किस तरीके से स्मिती इरानी का पढ़ला भारी दिख रहा है लोगों को समझा कर थाने से बाहर हटाया लेकिन आक्रोशित परिजनों के साथ समाज के लोगों ने पाज बत्ती के बाद जाम लगा दिया परिजनों का कहना है कि आरोपी यूवक उनकी लड़की को बहला फुस्पला कर ले गया शनिवार को लड़की की शादी होनी है